हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों myself is doctor Dharmendra Singh और मैं यहाँ पे साइंस एंड टेक पढ़ाता हूँ काफ़ी समय से, बहुत से बच्चे मुझे जानते भी हैं। तो रिसेंटली हमने ChatGPT के ऊपर अगर आप देखोगे शॉर्ट्स बनाए, बहुत से बच्चों को पता है, काफ़ी यूज़ भी करते होंगे, आजकल काफ़ी ज़्यादा इसका यूज़ होता है। तो ये it means कि यूपीएससी के लिए चलो इंपॉर्टेंट है, बट हमेशा हमने एक चीज़ मानी है कि यूपीएससी जो बहुत ज़्यादा लाइट में होता है उसको इतनी जल्दी कैच नहीं करता, या उस हिसाब से कैच करता है कि जो उसके पीछे डार्क है, जो हमें नहीं दिखता, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछ लेता है। तो हिडन जो कंसेप्ट होता है उसके ऊपर क्वेश्चन पूछ लेता है। तो यहाँ पे अगर यूपीएससी इसके ऊपर क्वेश्चन बनाना चाहता है तो यूपीएससी में भी ये सोच सके कि यार ChatGPT तो ठीक है सभी को पता है, तो हम क्या बार्ड या GPT-4 इसके हिसाब से कुछ इनको मिक्स करके कोई क्वेश्चन बना सके तो वो अच्छा क्वालिटी का क्वेश्चन होगा और हो सकता है कि बहुत से बच्चों को आए ना। तो मेरी कोशिश है कि आज के लेक्चर के अंदर हम तीनों के बीच में क्या डिफरेंस है उसके बारे में थोड़ी सी बात करें। ठीक है दोस्तों, चलिए तो यहाँ पे दोस्तों अब बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर जो है इंडिविजुअल क्रैश कोर्स या इंडिविजुअल हमने अगर कोई सब्जेक्ट हमारा वीक है तो उसको लेना है, तो आप यहाँ पे ये प्राइस है और कोई भी चाहे इकॉनमी, हिस्ट्री, जो भी, चाहे साइंस एंड टेक क्यों ना हो, तो वो आप यहाँ पे ले सकते हो। इसके अलावा दोस्तों जो बहुत से बच्चे हैं कि कुछ चाहते हैं कि यूट्यूब पे लास्ट में कुछ रिवीजन हो जाए, तो वो 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जो है अपना पॉलिटी का हो गया, साइंस का हो गया, तो एनवायरनमेंट का भी यहाँ पे हो गया। तो यहाँ पे आप देखोगे इस तरह से ये सारा चलता जाएगा और आपका रिवीजन भी होती जाएगी साथ साथ में। बहुत सी चीज़ें होती हैं जो हिडन इसके अंदर रहती हैं। तो अगर आप बहुत से कोर्सेज हमारे हैं, आप यहाँ पर और ज़्यादा इसको यूज़ करना चाहते हैं और डिस्काउंट लेना चाहते हैं तो ये कोड यूज़ कर सकते हैं आप साइंस सर, तो दस परसेंट एक्स्ट्रा आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। खैर ये तो डिस्काउंट की बात होगी, लेकिन असली मुद्दे की बात करते हैं। असली मुद्दा है ChatGPT, chatbot होता है ये, ठीक है। अब ये है क्या बेसिकली, हम अभी अगर आप देखोगे ओपन एआई आप खोलोगे वेबसाइट तो वहाँ पे आप लॉगिन करोगे, लॉगिन के बाद आपको वहाँ पे नीचे मिलता है कि आप कुछ भी टेक्स्ट जो है वो सर्च करोगे, उसके हिसाब से वो आंसर देता है। अब ऐसे कैसे आंसर देता है, because इसके अंदर हमने बहुत सा डेटा फीड किया है, ठीक है। तो ये उस हिसाब से बेसिकली ये कंप्यूटर लैंग्वेज मॉडल के ऊपर काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इस हिसाब से ये आंसर देता है, लेकिन क्या ये परफेक्ट आंसर देता है? जैसे मान लीजिए अभी आप गूगल के ऊपर कुछ सर्च करते हो तो बहुत से लिंक आ जाते हैं, क्या आप डब्ल्यू एच ओ की साइट के ऊपर जो लिखा है वो पढ़ना चाहते हो या कोई रिसेंट न्यूज़पेपर में है वो पढ़ना चाहते हो, है ना। तो इस हिसाब से हम अलग अलग चीज़ें ढूंढते हैं। लेकिन ये आप सीधा ही आपने जैसे क्वेश्चन पूछा, जैसे एज ए टीचर आप एज ए स्टूडेंट मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं तो मैं उसका रिप्लाई करता हूँ, तो इसी तरह ये अपना रिप्लाई करता है। तो it means कि इसके अंदर कुछ ना कुछ हमने इन्फॉर्मेशन काफ़ी डाली हुई है, उसके हिसाब से ये आंसर देता है। तो पहले जीपीटी का मतलब है जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर थ्री, ठीक है। जीपीटी बेसिकली एक लैंग्वेज मॉडल है। तो जो ChatGPT है मोर स्पेसिफिकली जीपीटी 3.5 के ऊपर ये बेस्ड है।
ओपन एआई ने बनाया है, ठीक है। ये बात होगी चलो इसकी। अब कुछ इसके अंदर खामियां भी देखते हैं और क्या ये करता है। तो अगर जैसे मान लीजिए आपने कोई टेक्स्ट वहाँ पे कुछ भी लिखा, कोई आपके मन में क्वेश्चन है कि जैसे मान लीजिए फाइव जी जो है वो हाई फ्रिक्वेंसी है, लो फ्रिक्वेंसी है, उनके बीच में क्या डिफरेंस है, क्या वो कौन सा डेटा मुझे है वो क्विक देगा, कौन सा किसकी जो रेंज ज़्यादा होगी, तो ये आपके मन में जो भी क्वेश्चन तो वहाँ पर आप पूछ सकते हो। इसके अलावा मान लीजिए आपने कोई ऑफिशियल ईमेल लिखनी है, तो आपने जैसे सपोज करो कोई ईमेल लिखी अपनी लैंग्वेज के अंदर, लेकिन आपको पता है कि हम इतने परफेक्ट नहीं है कि ऑफिशियल लेवल के ऊपर जैसी लैंग्वेज यूज़ होती है वो पूरी कर पाएँ, तो आप वहाँ पे लिख के उसको बोल सकते हो रीराइट, तो वो एक अच्छी लैंग्वेज के अंदर आपको वहाँ पे रीराइट करके दे देता है। कोई भी लिस्ट है, सीवी है, तो बहुत से चीज़ें ऐसे होमवर्क, ये सब कुछ आप यहाँ पे करवा सकते हो, ठीक है। यहाँ तक कि ये कोड भी लिख सकता है, लेकिन लिमिटेशन क्या है, बहुत से लोगों ने इससे फिशिंग कोड हो गए या कुछ ऐसे कोड जो दूसरे को ट्रैप कर सकता है। जैसे हमें कोई ईमेल आती है कि वो बोलता है कि इसको क्लिक करें मज़ा आएगा, तो हम करते हैं तो लेकिन मज़ा आता है, लेकिन उसको आता है, ठीक है, <laughs> कि हमारा कुछ ना कुछ वो ले जाता है। तो मतलब यहाँ पे ये ऐसे कोड भी लिखवाने की इनसे कोशिश की गई। तो कई बार क्या कहता है कि ये कुछ लिख देता है, ठीक है, कई बार तो मना कर देता है कि ये हमारे जो एथिक्स के ख़िलाफ़ है या जो भी हमारा बनाया गया है कोड उसके खिलाफ है। कई बार लिख देता है कि ठीक है ये कोड दे दिया आपको, अगर आपको लगता है कि ये इस अगेंस्ट है तो आप यहाँ पे इसको बंद कर दो, मतलब आपको इसको एग्जिट कर दो या कैंसिल कर दो, लेकिन जिसने लिखवाया वो क्यों कैंसिल करेगा, उसको तो चाहिए, तो वो लिख लेता है। ये दिक्कत है। दूसरा जो आप देखोगे जब हम बहुत सा डेटा लर्न करवाते हैं तो डेटा के अंदर ही जो है हमारी बायसनेस होती है, है ना, क्योंकि डेटा आप देखोगे वेस्टर्न कंट्री से स्टार्ट होता है तो रेशियल बायसनेस, अलग अलग बायसनेस ऑलरेडी है, तो वो बायसनेस इसके के अंदर भी आती है। इसके अलावा कुछ जो है डेटा जो हम प्रोवाइड करते हैं वो इनएक्यूरेट होता है, वो इतना एक्यूरेट नहीं है, क्योंकि अभी क्या होता है कि आपने गूगल पे सर्च किया, आपको लगा कोई डिजीज़ के बारे में पढ़ रहे हो, डब्ल्यू एच ओ, हाँ ये इसको मैं ऑथेंटिक मान सकता हूँ, तो उसके ऊपर आप देख रहे हो तो, लेकिन यहाँ पे क्या होता है आपको पता नहीं है कौन सी साइड से इसने उठाया या क्या है, है कौन सा डेटा इसको लर्न करवाया गया, तो वहाँ पे इनएक्यूरेसी के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, ग्रामेटिकल जो मिस्टेक वो रहती हैं, ठीक है। ओके, क्या ये फिक्शन लिख सकता है? तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसने बोला कि लिख तो सकता है लेकिन ऐसा नहीं जैसा ह्यूमन लिखते हैं, ठीक है, एक बात ये होगी। दूसरी बात है कि जो अगर हम गूगल का देखें लैम्डा चैटबॉट है, वो भी कहता है कि लिख सकता है लेकिन ह्यूमन को ये रिप्लाई रिप्लेस नहीं कर सकता, ठीक है, अभी तक, राइट। ओके, इशू क्या है? एक तो देखो जो सेफ गार्ड मैंने बताया, इनएक्यूरेट इन्फॉर्मेशन, ये वो सारी चीज़ें होगी, कोई मलिशियस कोड लिखवा दिया किसी ने, गलत कोड जो किसी और को ट्रैप कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें होगी, रेशियल बायसनेस ये वो हो गया। अब यहाँ पे न्यूयॉर्क की बात करते हैं। न्यूयॉर्क एक एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उन्होंने यहाँ पे बैन किया ChatGPT को, प्लेजरिज्म की बात आती है। जैसे मान लीजिए आपने कोई, आपको किसी ने, आप कोई पीएचडी कर रहे हो, कोई आपने थीसिस बनानी, तो वहाँ से आपने इंटरनेट से यहाँ से कॉपी करके वहाँ पे रख दिया, तो वो ट्रैप हो जाएंगे, आप उनको वो पकड़ लेंगे कि हाँ आपने कहीं से कॉपी किया। लेकिन इसके अंदर क्या होता है कि एग्जैक्ट नहीं आता, मिक्स्ड करके एक आंसर आता है, तो वो पकड़ना भी बहुत मुश्किल होता है। कभी कभी तो थोड़ा बहुत कंटेंट अगर एक जगह से है तो पकड़ सकते हैं, बट वहाँ पे पकड़े नहीं जाते। तो अगर मान लीजिए स्कूल के अंदर बच्चों को कोई असाइनमेंट दी है, वो सारी वहाँ से बना रहे हैं, तो ये एक दिक्कत है। इसीलिए न्यूयॉर्क की जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसने बैन किया है इसको, ChatGPT को, ठीक है, ओके। दूसरी बात कि जो इसके अंदर डेटा है जो 2021 से पहले का, मतलब जो लेटेस्ट करंट है वो नहीं देगा। और जैसा कि आपको पता ही, हमने शॉर्ट भी बनाया था कि यूपीएससी जो प्री था उसके अंदर जो ये क्लियर नहीं कर पाया, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, अगली बार आएगा, लेकिन किस फॉर्म में आएगा मैं बताऊंगा, प्रिपरेशन जारी है इसकी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, ये तो हो गया ChatGPT. तो ChatGPT के अंदर हमने ये देखा कि एक तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस तक, दूसरा के टेक्स्ट के हिसाब से इसका काम चलता है। लैंग्वेज मॉडल उसका जीपीटी 3.5 अगर आ, हम बोले 3 या 3.5 बोल सकते हो आप। तो गूगल ने भी बोला कि यार ये तो हम गूगल पे लोग सर्च करते हैं, ये तो सारा ChatGPT यूज़ करेंगे, तो गूगल ने भी अपना निकाला, ठीक है, वो है बार्ड। ये भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर बेस्ड है। अब उसका लैंग्वेज मॉडल अलग था, इसका अलग है, तो यहाँ पे हम एक ही इमेज के ऊपर चलते हैं, ठीक है। लैंग्वेज मॉडल की अगर बार्ड की बात करें वो है लैम्डा, और इसका जो है जीपीटी थ्री, ठीक है। देन सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, तो हमने ये पढ़ा कि ChatGPT के अंदर जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन दी गई है उसको, लेकिन 2021 से पहले जो भी डेटा हमने दिया है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, इन्होंने बोला कि ये ऐसा नहीं कि 2021 का अब उसके अंदर भरा है तो 21 के बाद वो कैसे आंसर देगा, बट यहाँ पे बार्ड जो है ये इंटरनेट से कनेक्ट होगा और इंटरनेट के जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है वो सारी हमें प्रोवाइड करेगा। इन्फॉर्मेशन कट ऑफ क्या है इसकी, तो 2021 है, लेकिन यहाँ पे अभी कोई इसकी क्योंकि लेटेस्ट देगा तो यहाँ पे कट ऑफ कोई ऐसी कुछ खास है नहीं। एक्सेस जो है लिमिटेड होगा, मतलब लिमिटेड लोगों को मिलेगा, इसका अनलिमिटेड है, कोई भी जाके आप साइन इन करो और वहाँ पे यूज़ कर लो। लिमिटेशन क्या है, जो भी इंटरनेट के ऊपर बायसनेस है, अभी आप अभी अगर आप देखोगे इंटरनेट के ऊपर जो इतनी इन्फॉर्मेशन है उसके अंदर भी बायसनेस है, because लोगों के मन में बायसनेस है, वही वो लिखते हैं इंटरनेट के ऊपर, तो वहाँ पे भी आती है, वो इसके ऊपर भी रहेगी। जो ChatGPT है वो जो डेटा के अंदर बायसनेस है वो हमें उसके आंसर के अंदर दिखती है। तो ये जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से हमें क्वेश्चन कोई अगर देखने को मिल सकता है तो ठीक है। अब ये तो बात होगी ChatGPT की, तो गूगल का बार्ड की बात होगी। अब ChatGPT को एग्जाम नहीं क्लियर हुआ तो इन्होंने बोला कि यार नहीं, हम GPT-4 लेके आ रहे हैं, ठीक है। तो अगर पहले हमने देखा ChatGPT GPT 3.5 या फिर 3 बोल दो, उसके मॉडल के ऊपर बेस्ड है, ये GPT-4 मतलब उससे एक कदम आगे, ठीक है, इसके ऊपर बेस्ड है। इन्होंने बोला कि जो भी ChatGPT के अंदर या फिर मैं कहूँ GPT 3.5 के अंदर दिक्कत थी वो सारी ये सॉल्व करेगा, पहले से ये बढ़िया होगा, ज़्यादा एक्यूरेट होगा और एग्ज़ाम जो है वो अच्छे से दुनिया के, इन्होंने बोला कि जो टॉप 10 एग्ज़ाम है उसको ये क्लियर कर देगा, ठीक है। तो ये इन्होंने एक यहाँ पे बताया।
दूसरी बात है कि अभी जो हम करते हैं कि कुछ टेक्स्ट के अंदर लिखते हैं तो वो अपने को रिप्लाई करता है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि इमेजेस जो हैं, इमेजेस भी आप दे सकते हो, उसके हिसाब से उसका आंसर इमेजेस के अंदर भी आ सकता है, ये इन्होंने बोला है। इसके अलावा अगर कोई पर्सनल क्वेश्चन जैसे टेक्स्ट रिलेटेड क्वेरीज वगैरह ये वो सारे वो भी ये सॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम पहले देखें तो कम वर्ड का हमें जो है आंसर वहाँ पे मिलता था या डील करता था, लेकिन यहाँ पे 64,000 वर्ड तक ये जा सकता है, तो पहले से जो अच्छा रहेगा। देन अब इंग्लिश है तो क्या ये रीजनल लैंग्वेज, बिल्कुल यहाँ पे मल्टीलिंगुअल है। अगर हम देखेंगे तो देखो एक्यूरेसी कितनी रहती है, तो इसकी एक्यूरेसी 85.5 जो इंग्लिश के अंदर, जैसे इंडियन लैंग्वेज जैसे तेलुगु है वो 71% है, तो मतलब मल्टीलिंगुअल है, तो उससे भी हमें बेनिफिट यहाँ पे मिल सकता है कि रीजनल लैंग्वेज है उसके अंदर भी यहाँ पे बेनिफिट हो सकता है। क्या ये अभी अवेलेबल है? देखो खान अकेडमी से लेके बहुत सी चीज़ें हैं वो जो आपने देखा होगा, तो वहाँ पे वो यूज़ कर रहे हैं, मतलब पैसा देना पड़ता है उसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप फ्री ऑफ कॉस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने एक तरीका बताया, माइक्रोसॉफ्ट का जो नया सर्च इंजन है बिंग, उसके अंदर इसका यूज़ हुआ है, तो वो ऐसे ही आंसर देता है जैसे इसके अंदर हम करेंगे, तो वो आप यहाँ पे इसको साइट पे जाके उसको ट्राई कर सकते हैं। तो ये दोस्तों है तीनों के बीच में जो डिफरेंस है, जहाँ फिर कैसे कैसे चल रहे हैं, यहाँ पे क्लैरिटी हमें थोड़ी सी चाहिए बिकॉज हमें आंसर जो है वहाँ पे देना है। तो इसके अलावा 2024 के करंट अफेयर का प्रोग्राम जो है हमारा ये भी चल रहा है। अगेन यहाँ पे अगर आप कोड यूज़ करोगे साइंस सर, तो यहाँ पे आपको और 10% डिस्काउंट मिल सकता है। तो यहाँ पे डेली वीडियो से लेके सारे कुछ है, सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे टॉपिक होते हैं, टीचर बताते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कौन सा आया, कैसा आया और कैसे उसको डील करना, ये सब कुछ बताया जाता है। सो दिस इज़ ऑल. तो आई होप कि आप सभी जो है हमारे बहुत से इनिशिएटिव हैं उनको एंजॉय कर रहे होंगे। इस वीडियो को भी लाइक कीजिए अगर आपको पसंद आ रही है। So this is all from my side, मिलते हैं next time, thank you very much.